Hello everyone, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा जितने भी स्टूडेंट्स या फिर जितने भी आ, बंदे इंडिया से UK में आ रहे हैं एज अ स्टूडेंट या फिर as a you know work visa, dependent visa, कुछ भी, तो वो यहाँ आके जितने भी अपने Documents हैं वो कैसे मैनेज करें। आई I mean mean, कैसे अपने Documents वो रेडी करें, कहाँ से डॉक्यूमेंट उनको कलेक्ट करने हैं, कैसे डॉक्यूमेंट उनको बनवाने हैं, ठीक है। तो जैसा कि स्टूडेंट्स को या फिर जितने भी वर्कर्स होते हैं उन सबको पता है कि आपको आते ही I think within fifteen days और ट्वेंटी डेज आपको अपना जो बीआरपी कार्ड है वो कलेक्ट करना है। सबसे पहला यही काम है। तो सबसे पहले uh, हम आते हैं कि मेनली इशू आता है Address Proof का। आप जहाँ पे भी जाओगे, आप जॉब करने जाओगे, आपसे Address Proof मांगेंगे, बैंक अकाउंट खुलवाने जाओगे फिर से Address Proof मांगेंगे। तो Address Proof कैसे आप लेके आओगे? यहाँ पे मैं मेनली चार Documents आपको वन बाय वन करके बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहला जो Address Proof है वो है आपकी यूनिवर्सिटी आपको एक स्टेटस लेटर देगी जिसमें आपका वो नाम मेंशन करेंगे, आपके नाम के साथ आपका प्रॉपर एड्रेस मेंशन किया जाएगा, ठीक है। यूनिवर्सिटी कोई भी ओब्लिगेशन नहीं लगाती, आप जब चाहो यूनिवर्सिटी का एड्रेस आप चेंज कर सकते हो। वो कोई क्वेश्चन रेज नहीं करेंगे कि हमें इस एड्रेस का Address Proof ला के दो जहाँ पे आप रह रहे हैं, ऐसा वो कुछ भी नहीं पूछते। हर एक यूनिवर्सिटी की अपनी एक एप्लीकेशन होती है, आप अपनी यूनिवर्सिटी की ऐप से विजिट करके आपका एड्रेस चेंज कर सकते हो। एड्रेस चेंज करने के बाद आप स्टेटस लेटर रिक्वेस्ट कर सकते हो, वो आपका कंसीडर होगा एज ए Address Proof, ठीक है। तो एक डॉक्यूमेंट हो गया हमारे पास Address Proof फ्रॉम यूनिवर्सिटी, ठीक है। दूसरा, अब आते हैं बैंक अकाउंट ओपन करें तो कौन सा बैंक सबसे बेस्ट रहेगा। यहाँ पे जो मेन बैंक है वो है एच एस बी सी जो कि टॉप बैंक है, उसके बाद हैलीफैक्स, नेटवेस्ट, लॉयड, कोप, बार्कले, ये बैंक्स हैं। सबसे इजी अकाउंट ओपनिंग अगर किसी बैंक में है वो है लॉयड बैंक, ठीक है। उनकी आप वेबसाइट पे विजिट कीजिए। जितने भी स्टूडेंट हैं go for classic account. Classic account के लिए आप अप्लाई करेंगे, सारी डिटेल फिल कर दो, कोई ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं मांगते, सिर्फ बीआरपी कार्ड मांगते हैं और आपका पासपोर्ट मांगते हैं। ऐप पे सारी डिटेल फिल कर दो, एक रेफरेंस नंबर आएगा, अपनी जो नियरेस्ट ब्रांच है वहां पे जाओ, रेफरेंस नंबर दो, बीआरपी कार्ड दिखाओ, झटके में आपका अकाउंट खुल जाएगा, ठीक है। सेम केस वही होगा, लॉयड बैंक ऐसा बैंक है जो एड्रेस चेंज करते वक्त एड्रेस के लिए कोई भी प्रूफ नहीं मांगेगा। तो सिंपली उसकी वेबसाइट पे जाओ, जो भी एप्लीकेशन है वहां पे जाओ, डाउनलोड करो उसको, लॉगिन करो, अपना एड्रेस उसमें डालो। एड्रेस डालने के बाद Bank Statement प्रिंट कर लो या डाउनलोड कर लो। आपके दो Address Proof हो गए। पहला यूनिवर्सिटी ने जो स्टेटस लेटर दिया था वो, दूसरा Address Proof आपका हो गया जो लॉयड बैंक ने आपको दिया था वो। हमारे पास दो Address Proof हो गए। आप किसी भी जॉब में जाओ, कहीं पे भी जाओ, Address Proof दो ही मांगते हैं। तो आप यहाँ से आप अपनी फर्दर जर्नी स्टार्ट कर सकते हो। कई जगह तीसरा Address Proof मांगा जाता है। तीसरा Address Proof कहाँ से आएगा? तीसरा Address Proof आएगा आप जिस जगह रह रहे हो, आपका जो किराएदार, सॉरी जो आपका लैंडलॉर्ड है, जो ओनर है आपकी प्रॉपर्टी का, आप उससे Rent Agreement की डिमांड कीजिए। आप देखो यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि आपको कोर्ट के एफिडेविट पे प्रिंट करना होता है, एक बेसिक सा इनका फॉर्मेट होता है, कोई टेम्पलेट मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हो ऑनलाइन। उसमें जो बेसिक डिटेल है वो आप फिल करवाइए, अपना नाम फिल कीजिए और साइन करवा लीजिए, वो कंसिडर होगा Address Proof. मतलब Rent Agreement तो है ही वो, उसके साथ साथ Address Proof है वो, ठीक है। उसे I think if I am not wrong that is tenant tenant agreement, if I am not wrong. <clears throat> तीन Address Proof हो गए, university status letter, Lloyd bank की स्टेटमेंट जहां पे आपका एड्रेस होगा, तीसरा हो गया आपका टेनेंट एग्रीमेंट जो Rent Agreement है वो, ठीक है। चौथा जो Address Proof है वो आपका हो सकता है Driving License का। इन तीनों Documents के बिहाफ पे आप Driving License अप्लाई कर सकते हो, वो भी आपका एज ए Address Proof हो गया। तो इतने डॉक्यूमेंट आपके हो गए, इसके बाद आप फर्दर प्रोसेस कर सकते हो, ठीक है। अब ये तो हो गए Address Proof के, ठीक है। अब एक आता है कि कई जगह, जैसे अगर आप सिक्योरिटी जॉब करने जाओ या जो लड़कियां हैं वो अगर केयर होम की जॉब करें तो कहीं कहीं पीसीसी डिमांड कर लेते हैं, ठीक है। जो लॉयड बैंक का है उस पर मैं एक प्रॉपर अलग से वीडियो बनाऊंगा, कैसे बैंक अकाउंट ओपन करना है, क्या कुछ पूरा प्रोसेस है, ठीक है। उसके बाद पीसीसी आप यहाँ से आ, कैसे अप्लाई कर सकते हैं उसका भी मैं प्रॉपर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, इन दो डॉक्यूमेंट के लिए। तो इस वीडियो के लिए खाली ये चार डॉक्यूमेंट थे आपके, जो यूनिवर्सिटी का एक Address Proof है वो, आ, आपका Bank Statement जिसमें आपका Address Proof होगा, उसके बाद आपका Rent Agreement और लास्ट आपका जो है Driving License. तो इतने Address Proof इनफ होते हैं। मेनली यही चार डॉक्यूमेंट हैं जो हर जगह मांगे जाते हैं, इन्हीं में से एक दो आप चाहे जॉब पे जाओ, कहीं पे भी जाओ, अगर आपका आपको अपना Visa एक्सटेंड करवाना है, सारे यही डॉक्यूमेंट होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा। So like this video, subscribe my channel, have a good day. Thanks for watching this video. See you in the next video. Thank you.